तो पिच रिपोर्ट देखेंगे। सबसे पहले अर्नोस वाले के ऊपर हमने दो मैचेस देखे इस वर्ल्ड कप में। पहला हमने देखा था बांग्लादेश नीदरलैंड का, फिर हमने साउथ अफ्रीका नेपाल देखा। अब हम देखेंगे यहाँ पे बांग्लादेश और नेपाल का मैच। तो आप देखो लेटेस्ट जो मैच था साउथ अफ्रीका नेपाल का था, जिसमें 115 बनाया था साउथ अफ्रीका ने, 116 का टारगेट दिया और इनकी टीम ने डिफेंड कर लिया। मतलब साउथ अफ्रीका की क्या टीम है भाई साहब, इन्होंने मतलब क्या ही कहने। पहले आप देखिए एक और मैच हुआ था न्यूयॉर्क के ऊपर, जहां पर इन्होंने टारगेट को डिफेंड कर लिया था नेदरलैंड्स के, आई मीन एक मैच था कोई तो जिसमें डिफेंड किया था उन्होंने, और यहाँ पर भी उन्होंने डिफेंड कर लिया। इससे पहले एक और मैच हुआ था, 159 बनाया था वन पाँच विकेट के नुकसान पे बांग्लादेश ने नेदरलैंड्स को चेस नहीं कर पाई थी, एक सौ चौंतीस बना पाए। तो इस विकेट के ऊपर आपको बाउंस के साथ साथ पिछले गेम में टर्न देखने को मिला था। बाउंस इस विकेट पे हमेशा रहता है। हमने पहले मैच से बात करी थी कि इस विकेट पे बाउंस अच्छा खासा है और टर्न तो लास्ट गेम में हमको देखने को मिल गया था, यूज ट्रैक था। बांग्लादेश यहाँ पर एक मैच खेली जीती, नेपाल एक मैच खेली हारी है। दो मैचेस खेले गए, दोनों मैचेस बैटिंग फर्स्ट करते हुए जीते गए हैं। तो टॉस जीतो बैटिंग फर्स्ट करो, सिंपल फॉर्मूला है। ये नाइट गेम है तो मेरे हिसाब से बैटिंग फर्स्ट करना गलत भी नहीं होगा, क्योंकि शायद ड्यू फैक्टर तो मैं खुद मान रहा हूँ आएगी सेकंड इनिंग्स में, बट विकेट भी स्लो जाता है ना सेकंड इनिंग्स में, लफड़ा ही है। तो अब देखें जो पिछला मैच था उसमें बारह विकेट पेसर का था, एक विकेट स्पिनर का था। अभी तक इस सोनी पे दो मैचेस में उन्नीस विकेट निकाला स्पिनर्स ने, सात विकेट पेसर्स ने निकाला है। पहली बारी में पेसर्स ने दो, दूसरी बारी के अंदर पांच, स्पिनर्स के पहली बारी में दस, दूसरी बारी के अंदर नौ विकेट है, जिसमें से ऑफ स्पिनर्स ने सात, लेग स्पिनर्स ने सात, चाइनामैन ने चार विकेट निकाले हैं। ये पिछले मैच की पिच की फोटो आप देख सकते हैं, इस तरह से सरफेस दिखा था लास्ट गेम के अंदर, और उससे पहले जब पिच थी तो ऐसे दिखी थी आपको, हल्की सी चेपॉक जैसी फील देती है, टिपिकल चेपॉक का जैसा विकेट हुआ करता था पहले। ये पिच नंबर तीन पे लास्ट मैच खेला गया था, ये आपको ध्यान रखना है। स्टेडियम का व्यू, डायमेंशन 61 67, सामने 76 मीटर्स। ये देखो आप, one of the most picture stadium है। ये बेलीराइव ओवल होबर्ट की स्टेडियम की याद दिलाता है। ब्लंडस्टोन अरीना जो वेन्यू है सेम इसी तरह वहाँ समुद्र के पास एकदम स्टेडियम स्थित है यह वाला। वहाँ मैंने सबसे क्लोजेस्ट स्टेडियम समुद्र के पास देखा तो अर्नोस वाले है, एकदम चिपक के। तो लेट्स सी इस गेम में क्या होता है। वेदर फोकास एकदम बढ़िया है, मैं आपको दिखा भी देता हूँ चाहिए तो। There is very less percent of rain chances, dew factor आ सकता है सेकेंड इनिंग्स के अंदर।